हेलो फ्रेंड्स, अमिता की रसोई में आपका स्वागत है। आज मैं बनाऊंगी ये मक्के के आटे की पूड़ी, इसको thumariyan भी बोलते हैं। और अब मैंने 1 कप तक मक्के का आटा ले लिया है। तो इसमें अब मैं डालूंगी थोड़ी सी हींग। आप हींग नहीं खाते हैं तो नहीं डालिए, पर हींग से बहुत ही अच्छा टेस्ट आता है। ये डाल रही हूँ थोड़ी सी हरी धनिया पत्ती, नमक आप अपने टेस्ट के अनुसार कम या ज़्यादा कर सकते हैं, रेड चिली पाउडर, जीरा हाफ स्पून। आप इसमें ऑनियन भी काट कर डाल सकते हैं अगर आपको खाना हो, वरना आप ऐसे ही बना सकते हैं। ये मक्के का आटा है, इसको हम अच्छी तरह से मिक्स करके इसको गूँथेंगे। इस तरह से अब हम इसमें थोड़ा सा गुनगुना पानी डालकर इसको थोड़ा थोड़ा करके इसको हमें गूंदना है। और इसमें आप अगर इस तरह से नहीं बना पाए तो आप इसमें थोड़ा सा गेहूं का आटा भी डाल सकते हैं। इस तरह से हमें ये करना है। इसको मारने की भी एक ट्रिक होती है, इसलिए इसको हम थोड़ा थोड़ा पानी डालकर ही पहले करें। ये देखिए, इस तरह से हमने इसको इकट्ठा कर लिया है और ये हमें गीला नहीं करना है और बहुत कड़क भी नहीं रखना है। और इसमें जब आप गेहूं का आटा डालेंगे तो ये थोड़ा सॉफ्ट ज़्यादा बनेगी, नहीं डालेंगे तो ये बहुत क्रंची बनेगी। अब हमें इस आटे को अपने इस हाथ के पार्ट से इसको इस तरह से रगड़ कर गूंदना है। इस तरह से करने से हमारी पूड़ियाँ ज़्यादा किनारी जो फट जाती है वो नहीं फटेगी। तो इस तरह से हमें बस इस तरह से ऐसे ऐसे करके 3 से 4 मिनट तक करना है। ये देखिए, मेरे करने से ये इतना अच्छे से स्मूथ हो गया है। अब हम इसकी पूड़ियाँ बनाएंगे। इसके लिए हमें कम से कम इतनी बड़ी लोई लेनी पड़ेगी जिसको हम गोल करेंगे। और इसको बनाने की भी एक ट्रिक है, आप हाथ से बना सकते हैं तो हाथ से बनाइए। अभी मैं इसको आपको दूसरी तरह से के भी बताएंगे और हाथ से भी। इसको बनाने के लिए हम पहले हाथ में थोड़ा सा ऑयल लगाएंगे और अब इसको हम इस तरह से दबा दबा के इसको बड़ा करेंगे। इस तरह से हमें इसको गोल करना है। ये हमारी किनारी फट रही है, कितना भी हो आप करेंगे तो भी थोड़ा बहुत तो फटेगा ही। इस तरह से हमें हाथ से बड़ा करना है।
और आप इसको थोड़ा सा पतला और मोटा, बहुत पतला नहीं करना है, बहुत मोटा नहीं करना है हमें। ये देखो अभी मोटा है जगह जगह, तो हमें इसको एक सा करना है। तो आप अगर इस तरह से कर सकते हैं अच्छे से तो आप इस तरह से कीजिए, नहीं तो मैं आपको दूसरी ट्रिक भी बताती हूँ। ये मैं पहले एक हाथ से आपको करके दिखा देती हूँ, फिर मैं आपको दूसरे तरीके से बताऊंगी। हमेशा हाथ के इस प्रेशर से हमें ये बराबर इक्वल करनी है। ये देखिए हमारी लगभग हो गई है। अब ये किनारी टूट रही तो इसको हम इस तरह से कर देंगे, पर हल्का सा तो ये इस तरह से रहेगा ही, क्योंकि ये गेहूं के आटे की नहीं है। और अब हम इसको आपको तल के भी दिखाएंगे। ये मैंने तेल गरम होने रख दिया था, अब मैं इसको इसी में डाल के आपको तल के दिखाती हूँ। ये काफ़ी क्रंची बनेगी। आप अगर इसमें कोई और आटा नहीं मिलाएंगे तो। इसको ना बहुत तेज आंच पर सेकना चाहिए, क्योंकि तेज आंच पे थोड़ा मोटी होती है ना, तो जल्दी सिक जाएगी। इसको हमें थोड़ा सा कच्चापन लगेगा। इसको मीडियम फ्लेम पे ही सेकना चाहिए। ये देखिए इसमें कलर भी चेंज हो गया। पलट कर दोनों तरफ से हमें इसको रेड कलर का सेक लेना है। देखिए ये अभी सिक गई है। अब इसको मैं निकाल लेती हूँ। देखिए कितना सुंदर कलर आया है और बहुत ही क्रंची है। अभी मैं आप इसकी दूसरी ट्रिक भी बताती हूँ जो बहुत ही इजी है। अभी जैसे आप हाथ से ना कर पाएँ तो आप इस तरह से तिवाई या कुछ भी ले लें, उसके ऊपर ये एक थैली ले लें। ये दूध की थैली है, मैंने ली है, आपके पास जो अवेलेबल हो वो ले लें। अब इस पर हम ये आटे की लोई को इस पर रखेंगे। इससे क्या होगा, ये इस पर चिपकेगी भी नहीं और हमारी पूरी बहुत अच्छी बनेगी। तो इसको हम हल्के हाथों से इसको बेल लेंगे। इस तरह से हमें इसको बेलना है। देखिए, और बहुत इजीली बेलती है। ये देखिए बहुत अच्छे से बिल गई और बहुत जल्दी बन गई है। अब मैं इसको भी सेक लूँगी। आप चाहें तो छोटी साइज में करें तो इसको आप एक बाउल से काट सकते हैं। तो अभी मैं इसको सेक कर दिखाती हूँ। इसको हम डालेंगे तो तेज आंच पर, पर इसको बाद में मीडियम कर देंगे और उसके बाद इसको सेकेंगे। ये तेज आंच पर ही डाली है। देखिए, ये देखिए, इस तरह से हम अपनी सारी पूड़ियाँ तल लेंगे। ये एक हमारी पारंपरिक recipe है। ये देखिए गर्मा गर्म thumariyan बनकर रेडी है और ये सर्दियों में बहुत अच्छे से मक्के का आटा मिल जाता है। और ये देखिए सारी कितनी अच्छी क्रंची है। आप इसको देखिए और इसको आप ब्रेकफास्ट में सर्व कीजिए, बहुत ही टेस्टी लगती है। अचार के साथ खाइए। अगर आपको मेरी recipe पसंद आई हो तो आप लाइक कमेंट शेयर करना मत भूलना और कमेंट करके बताना आप इसको किस तरह से बनाते हैं। Thanks for watching my video.